राजनीती में न तो कोई स्थाई दोस्त होता है और ना ही कोई स्थाई दुश्मत ये तस्वीरें इस पुरानी रवायत पर मुहर लगा रही है कुछ दिनों पहले तक अशोग गहलोत और सचिन पाइलट एक दूसरे के खिलाफ तलवारें खीचे हुए थे लेकिन अब तलवारें वापस मियान में जा चुकी है सचिन पाइलट करीब महीने भर बाद जैपुर पहुँचे अशोग गहलोत के घर जाकर उनसे बुलाकाद की अशोग गहलोत ने बड़े भाई की तरह सचिन पाइलट का हाथ अपने हाथों में लिया और फिर दोनों नेताओं ने विक्क्री का वी साइन बनाया कॉंग्रेस विधायक दल की आज की बैठक से पहले कॉंग्रेस नेता केसी वेडू गोपाल ने कहलोत और पाइलट खेमे के विधायकों से बातचीत की तय किया कि जितने भी विवाद हैं उनकी पूर्णाहुती आज कर दी जाए तस्वीर में दिख रहा है कि संगचन महासचिफ केसी वेडू गोपाल और कॉंग्रेस के राजस्थान प्रभारी अविनाश पांडे ने मास्क नहीं लगा रखा है दोनों की खुशी साफ जलक रही है सचिन पाइलट और अशोग गहलोत में मास्क पहन रखा है लिहाजा इनके मन की हल चल चेहरे से बया नहीं हुपा रही फिलहाल जो तस्वीरे हैं इन्हें देखकर कॉंग्रेस आला कमान जरूर राहत की सांस ले रहा होगा अशोग गहलोत और सचिन पाइलट किस भरत मिलाब पर यही कहा जा सकता है कि एक चेहरे पर कई चेहरे लगा लेते हैं लोग चेहरे पर मास्क रूपी नकाव लगा था इसलिए चेहरे का भाव पूरी तरह से तो नहीं समझ में आया कोरोना की वज़े से गले नहीं मिले मगर उमीद करनी चाहिए कि दिल मिला रहेगा बगावत के बाद सचिन पाइलेट कॉंग्रिस विधायक दल की बैठक में पहुँचे तो वहां जिंदाबाद के नारों से उनका स्वागत हुआ हाला कि जाद इन नहीं हुए जब अशोग गहलोत और सचिन पाइलेट ने एक दूसरे पर करार आवार किया था साथ साल के अंदर एक मात दास्तान हिंदुस्तान के राजी होगा जब प्रदीश कॉंग्रिस कमेटी के अधिक्स को बजलने की मांगने करी ना सीनियर ना जूनियर ने एक छोटी खबर नी पड़ी होगी किशी ने कि पाइलेट साब को हटाना चाहिए प्रदीश कॉंग्रिस कमेटी अधिक्स थी हम जानते हैं कि निकमा है ना कर रहा है कुछ काम नहीं कर रहा है खाली लोगों को लड़वा रहा है कॉंग्रिस आला कमान के दखल से सजिन पाइलेट की घर वापसी हुई तो मुख्यमंत्री अशोग गहलोत ने भी कह दिया कि मतभेद भुला कर ये आगे बढ़ने का वक्त है आज कॉंग्रिस विधायकों की बैठक भी इसी लिए बुलाई गई ताकि संदेश जाए कि अब राजस्थान कॉंग्रिस में सब कुछ ठीक है 14 अगस्त को राजस्थान विधान सभा का सत्र शुरू हो रहा है सचिन पाइलेट की घर वापसी के बाद कॉंग्रेसी खेमे में अच्छी ख़वरों के दिन बहुर गए है कॉंग्रेस ने पाइलेट खेमे के विधायक भावरलाल शर्मा और विश्वेंद्र सिंग का निलंबन वापस ले लिया है होर्स ट्रेडिंग में शामिल होने के आरोपो की वज़ह से दोनों के खिलाप निलंबन की कारेवाई की गई थी मैं इसका धन्यवाद हायकमान को और हमारे जो प्रभारी है उनको और सभी शीर स्नेर्तरत को और कि मंतर जी को धन्यवाद देना चाहूँगा और यह सब कुछ जो हुआ वो आपके सामने है अब कोई ऐसी बात नहीं है हम उन लोगों में से हैं जो पार्टी को और मजबूत करने के लिए को मैं संताव में था और संगठन में था अब अशोग गहलोद निश्चिन थें कि उनकी सरकार को कोई खत्रा नहीं लेकिन बीजेपी अभी भी ताल ठोक रही है कि गहलोद सरकार पहुमत खोच चुकी है बीजेपी कल विधान सभा में अविश्वास प्रस्ताव लाने की तैयारी कर रही है अभी भी कोशिश किये पेचिंग की लेकिन आप सब लोग देख रहे हो कि एक पूरप जा रहा तो एक पस्चिम जा रहा एक को पकड़ के ला रहे तो दूसरा जेसल मेर जा रहा है ऐसी घती में मुझे लगता है कि सरकार ज्यादा दिन तक जी नहीं सकेगी बने इसका टाका लगाने की कोशिश किया पर कपड़ा फट चुका है तो आज नहीं कपड़ा फटेगा बीजेपी की पूरी आस बीएसपी विधायकों की आयोकिता पर टिकी है जिस पर सुप्रीम कोर्ट में सोमवार को सुनवाई होगी इस मामले में राजस्थान हाई कोर्ट में भी कल सुनवाई है खाला कि अगर अविश्वास प्रस्ताव आएगा भी तो राजस्थान सरकार को कोई खत्रा नहीं दिखाई दे रहा दिल्ली से अनीशा माथूर के साथ शरत कुमार जैपुर आज तक